हेलो दोस्तों, मेरा नाम प्रिंस है और आप देख रहे हैं Prince Fantasy Expert. दोस्तों, अगर आप बहुत दिनों से dream 11 पर टीम बना रहे हो लेकिन कामयाब नहीं हो पा रहे हो तो आप एक गलती कर रहे हो और वो गलती है Pitch Conditions और वीदर्स को इग्नोर करना। जी हाँ दोस्तों, जब भी हम टीम बनाते हैं तो Pitch Conditions को और वीदर्स को इसलिए इग्नोर कर देते हैं क्योंकि हम समझते हैं कि ये किस्मत का गेम है, लेकिन ये किस्मत के साथ साथ आपको कुछ चीजें याद रखनी है अगर आप dream 11 पर grand league जीतना चाहते हो, क्योंकि Pitch Conditions और वीदर्स का dream 11 पर टीम बनाने में महत्वपूर्ण रोल होता है। सही समझ से आप बेहतर टीम बना सकते हैं। और तो इस वीडियो हम Pitch Condition का एनालाइज करेंगे कि किस तरीके से आप Pitch Conditions को और वीदर्स को समझ सकते हैं। नंबर एक, batting friendly pitch. Flat pitch, अगर पिच फ्लैट है तो वहां रन ज्यादा बनते हैं और गेंदबाजों को मदद नहीं मिलती है। ऐसे में आप ज्यादा क्या कर सकते हैं, बैटर्स को अपनी टीम में ले सकते हैं। टॉप ऑर्डर बैट्समैन को चुने जो बड़े स्कोर बनाए, और पावर हिटर्स जैसे फिनिशर्स भी अच्छे ऑप्शन होते हैं। और ऐसी पिच पर गेंदबाजी में डेथ ओवर स्पेशलिस्ट को लें क्योंकि वो रन रोक सकते हैं और विकेट भी निकाल सकते हैं। इसके अलावा अगर पिच बॉलिंग फ्रेंडली हो, ग्रीन टॉप पिच हो, यहाँ तेज गेंदबाजों को ज्यादा स्विंग मिलती है और सीम मिलती है। फास्ट बॉलर्स और स्विंग बॉलर्स को अपनी टीम में शामिल आपको करना है। बल्लेबाजों में उन खिलाड़ियों को चुनना है जो स्विंग और सीम को अच्छे से खेल सकते हैं। अगर ड्राई एंड क्रैक पिच हो, स्पिनर्स को इसका फायदा मिलता है। जहां पर आपको लग रहा है कि ये ड्राई है या पिच क्रैक है यानी कि टूटी हुई है, तो वहां पर स्पिनर्स को अच्छी मदद मिलती है। तो आप स्पिनर्स यानी कि खासकर लेग स्पिनर्स और ऑफ स्पिनर्स को अपनी टीम में चुन सकते हैं। वहीं आपको ऐसी पिच पर मिडिल ऑर्डर के बल्लेबाजों को चुनना है, यानी कि स्टार्टिंग में विकेट जाने के चांस ज्यादा रहते हैं, तो आप मिडिल ऑर्डर बैट्समैन को ऐसी पिच पर चुन सकते हैं जहां पर बॉलर्स को मदद मिलती है। अगर हम बात करें बैलेंस और न्यूट्रल पिच की, ऐसी पिचों पर बैट्समैन और बॉलर्स दोनों को फायदा मिलता है। ऑलराउंडर्स को चुनना ऐसी पिच पर फायदेमंद इसलिए होता है क्योंकि वो बैटिंग भी कर सकते हैं और बॉलिंग भी कर सकते हैं। टीम में सही संतुलन बनाए जिससे तेज गेंदबाज, स्पिनर्स और टॉप ऑर्डर बैट्समैन शामिल हो, अगर पिच बैलेंस और न्यूट्रल है तो। तो दोस्तों ये हो गई थी Pitch Conditions की बात। अब बात करते हैं हम Weather Conditions की। ओवरकास्ट कंडीशन, अगर मौसम में बादल हैं तो तेज गेंदबाजों को स्विंग और मूवमेंट मिलती है। ऐसे में आपको उन बॉलर्स को लेना है जो स्विंग कर सकें। बल्लेबाजों में अनुभवी खिलाड़ी चुने जो स्विंग बॉल को अच्छे से खेल सकें। नए खिलाड़ियों पर ऐसे में आपको बचना चाहिए। दूसरा होता है ह्यूमिड कंडीशन। नमी के कारण स्पिनर्स को ग्रिप और टर्न ज्यादा मिलता है। अगर बारिश आ चुकी है तो वहां पर स्पिनर्स को आपको अपनी टीम में रखना है। एक होता है ड्यू फैक्टर। अगर मैच के दौरान रात में ओस गिरने की संभावना है तो चेजिंग टीम के बल्लेबाजों को चुनें, क्योंकि जब ओस पड़ती है तो गेंदबाजों को गेंदबाजी करने में बहुत दिक्कत होती है। स्पिनर्स की जगह तेज गेंदबाजों पर ध्यान दें क्योंकि गीली गेंद से स्पिन करना बहुत मुश्किल होता है और स्पिनर्स को उस टाइम बल्लेबाज अच्छी तरह से खेल सकता है। एक होता है रेन अफेक्टेड मैचेस। अगर बारिश की संभावना है और ओवर कम हो सकते हैं तो आप पावर हिटर्स और ऑलराउंडर्स पर ध्यान दें।
क्योंकि छोटे मैचों में तेजी से रन बनाने वाले और बहु उपयोगी खिलाड़ी बेहतर साबित होते हैं। डकवर्थ ल्यूइस यानी कि डीएलएस नियम को ध्यान में रखते हुए चेजिंग टीम के खिलाड़ियों को प्राथमिकता आपको देनी होगी। नंबर तीन, pitch report और वीदर फोरकास्ट का इंपॉर्टेंस। मैच से पहले pitch report और वीदर फोरकास्ट को जरूर देखें, इससे आपको सही अंदाजा मिलेगा कि किस प्रकार की टीम हमें चुननी चाहिए। अब टीम कॉम्बिनेशन भी आप समझ लीजिए। बॉलिंग फ्रेंडली कंडीशंस में आपको चार पांच गेंदबाज, जिनमें सीमर्स और स्पिनर्स दोनों हो, और दो तीन टॉप ऑर्डर बल्लेबाज आपको रखना है। अगर बैटिंग फ्रेंडली कंडीशन है तो चार पांच ऑर्डर टॉप ऑर्डर के बल्लेबाज, एक दो ऑलराउंडर्स और तीन गेंदबाज आपको रखना है। अगर बैलेंस कंडीशन है तो तीन और चार टॉप ऑर्डर बल्लेबाज, दो ऑलराउंडर्स और तीन गेंदबाज आपको अपनी टीम में रखने हैं। आप मेरे द्वारा बताई गई हुई रणनीतियों का उपयोग करके dream 11 पर मौसम और पिच को ध्यान में रखकर टीम बनाओगे तो वो दिन दूर नहीं जब आप grand league जीत सकते हो। बाय the way, video आपको कैसी लगी कमेंट जरूर करें। ऐसी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।